स्वागत है आप सभी का अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन। और आज की इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ की hindi core से जो आपकी वितान बुक है और वहां से जो आपका चैप्टर है diary ke panne, इसकी इजी एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं, जिसमें मैं आपको summaray समझाऊंगा इसकी। तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताना चाहूंगा, अगर आपकी कोई भी समस्या हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूजर नेम आप सभी के स्क्रीन के सामने है। तो आपको कोई भी दिक्कत आए तो आप, आप मुझसे आके पूछ भी सकते हैं, ठीक है। और तो अब हम परिचय से स्टार्ट करते हैं। ये जो फोटो है आप सभी के सामने, ये एन फ्रैंक का फोटो है। हो सकता है आपने कभी अपनी छोटी क्लासों में भी एन फ्रैंक के बारे में पढ़ा हो, डायरी ऑफ एन फ्रैंक और ये सब अगर आपको याद आ रहा हो तो उसी से रिलेटेड हमारा ये पूरा जो है ये चैप्टर है। द्वितीय विश्व युद्ध के समय हॉलैंड के यहूदी परिवारों को जर्मनी के प्रभाव के कारण बहुत सारी यातनाएं सहनी पड़ी थी। अगर आपने कभी पढ़ा हो इस सब के बारे में, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे कितनी यातनाएं सहन करनी पड़ रही थी जो यहूदी लोग होते थे, ठीक है। यहूदियों ने बहुत तरह तरह के कष्ट सहे थे। जो जर्मनी के लोग थे उनके ऊपर बहुत ज्यादा कष्ट करते थे, उनको मौत के घाट उतार देते थे। देखो, गुप्त तहखानों में छिपकर जीवन रक्षा करनी पड़ती थी उनको, भाई छुप जाना पड़ता था बंकरों के अंदर जाके। शारीरिक और मानसिक यातना भी उन्होंने बहुत सही, ठीक है। शारीरिक रूप से उनको बहुत तंग किया जाता था, मानसिक रूप से उनको बहुत ज्यादा तंग होना पड़ता था। भूख, गरीबी, बीमारी, इतना सब वो देख रहे थे, ठीक है। जर्मनी के शासक ने गैस चैम्बर व फायरिंग स्क्वाड के माध्यम से लाखों यहूदियों को मरवा डाला। सुना होगा अगर कभी आपने हिटलर के बारे में, तो आप सभी जानते ही होंगे, इनकी फोटो देख के ही याद आ गया होगा। गैस चैम्बर के अंदर छोड़ देते थे भाई, इतना बुरी मौत मारते थे ये इन लोगों को, आप सोच भी नहीं सकते, अकल्पनीय यातनाएं उनको झेलनी पड़ती थी। अब हम देखते हैं, ऐसे समय में दो यहूदी परिवार एक गुप्त आवास में दो वर्ष तक छिपे रहे, ठीक है। एक सीक्रेट जगह पे ये जो दो परिवार थे यहूदियों के, ये एक रहने लगे। इनमें एक था फ्रैंक परिवार, जिसमें माता पिता और तेरह वर्षीय एन थी, ठीक है, वह उसकी बड़ी बहन मॉर्गेट, ये चार लोग थे, ठीक है, फ्रैंक परिवार के अंदर। दूसरे परिवार में वॉन दंपत्ति, यानी कि पति पत्नी थे Von, Mister and Mrs Von, और उनका सोलह साल का बेटा पीटर, ठीक है, ये तीन लोग थे। समझ में आ गया, ये दो अलग-अलग फैमिलीज थी जो कि छुप कर रह रही थी, ठीक है, जर्मनी के लोगों से, और ये यहूदी थे इसलिए। सो एन ने क्या करा, गुप्त आवास में बिताए दो वर्षों का जीवन, जो उन्होंने दो साल वहां पे बिताए, ओके, जो वो दो साल बिताए, वो अपनी डायरी लिखती थी। हम भी जैसे अपनी डायरी लिखते हैं डेली, क्या किया आज हमने, क्या होने वाला है, क्या हम करना चाहते हैं, ये क्या हुआ आज पूरे दिन में, तो वो अपनी डायरी लिखती थी। ओके, ये डायरी दो जून उन्नीस सौ बयालीस से, ठीक है, पहली अगस्त उन्नीस सौ चवालीस तक लिखी गई, यानी कि बयालीस से चवालीस तक के जो दो साल थे, ये पूरी डायरी एन फ्रैंक ने अपनी लिखी।
अब हम देखते हैं। <clears throat> एन की मृत्यु के बाद उसके पिता ओटो फ्रैंक ने इसे उन्नीस सौ सैंतालीस में प्रकाशित करा, इस डायरी को पब्लिश करवाया गया। अपनी डायरी में एन ने ये चिट्ठियाँ अपनी किट्टी नामक उस गुड़िया को संबोधित की जो उसे अच्छे दिनों में जन्मदिन पर उपहार में मिली थी, ठीक है। वो पूरी बहुत अच्छे से डायरी लिखी हुई थी अंदर, और इस डायरी में भय, आतंक, भूख, प्यास, प्रेम, घृणा, हवाई हमले, पकड़े जाने का डर, कल्पनाएँ, हँसी मजाक, युद्ध की पीड़ा, अकेलापन, सब कुछ है भाई। जो भी हम अपनी डेली लाइफ में एक्सपीरियंस करते हैं वो हम अपनी डायरी में लिखते हैं। वैसे ही एनी फ्रैंक ने जो भी एक्सपीरियंस किया, आतंक कैसा था वहाँ पे, पकड़े जाने का डर कितना होता था यहूदियों को, अपना जुल्म जो उन्होंने सहा, वो देखने के लिए, वो समझने के लिए अगर हमारे पास कोई एक अच्छा साधन है, जो स्रोत है, वो एन फ्रैंक की डायरी है। समझ में आया आपको ये डायरी हमें क्या बताएगी? तो इस चैप्टर में आपको हो सकता है थोड़ा ये चैप्टर सुनने में अजीब लगे, इसके नोट्स अलग तरीके से दिखे, तो हम वो सीधा ऐसे देखेंगे कि ये डायरी में किस तरीके से लिखती थी। ओके, ज्यादा आपको डीप नहीं जाना है, जितना आपको बताऊँगा यही इंपॉर्टेंट है। देखो, ये एक पूरा डायरी के अंदर लिखा हुआ पत्र टाइप से है। बुधवार 8 जुलाई 1942, प्यारी किट्टी। तो किट्टी कौन थी? उसकी गुड़िया, ठीक है। किट्टी नामक अपनी गुड़िया को वो संबोधित करके अपनी चिट्ठियाँ लिखती थी। लिखा है इसने, मेरे जीवन में रविवार को जो परिवर्तन आया है उससे तुम परिचित नहीं हो। मैं जिंदा हूँ, लेकिन किन परिस्थितियों में हूँ ये मत पूछना। मैं प्रारंभ से बताती हूँ कि रविवार की दोपहर क्या हुआ, यानी कि पूरी डायरी उन्होंने अपनी, मतलब जो डायरी में पूरी लिख दी जो कहानी थी इसकी। तीन बजे के लगभग मैं बालकनी की धूप में बैठी पढ़ रही थी। मेरी बहन मॉर्गेट ने धीमी आवाज में बताया कि पापा को एएसएस से बुलाए जाने का नोटिस मिला है। ओके, फिर क्या हुआ, माँ पापा के बिजनेस पार्टनर और अच्छे दोस्त वॉन, ठीक है, वॉन फैमिली हमने पढ़ा था, ये दो तरीके की फैमिली है, तो ये उनके पापा के, एन फ्रैंक के जो, ठीक है, जो पापा थे उनके अच्छे दोस्त थे, बिजनेस पार्टनर थे, ठीक है, तो वो हो जाएगा। बुलावे की बात सुनकर मैं हैरत में रह गई। बुलावे का अर्थ है यातना शिविर। भाई अगर बुलावा आता था ना किसी को वहाँ से, तो यानी कि समझ लो नरकीय जीवन है वो, ठीक है, नरक की सैर करके आएगा जो भी वहाँ जाएगा। माँ वान डॉन से पूछने गई है कि कल ही दोनों परिवार छिपने की जगह चलें, यानी कि ये दोनों यहूदी परिवार थे, तो जो एनी फ्रैंक की माँ है वो वॉन परिवार से पूछने जाते हैं कि हमें अब कहीं छुपना होगा यार, नोटिस आ गया है, ये तो वहाँ पे बुलावा आ गया है। तो पापा यहूदी अस्पताल में किसी को देखने गए हैं, माँ और पापा को इंतजार करने पड़ रहा है। तभी माँ और वान भीतर आए और अपने पीछे दरवाजा बंद कर दिया।
मैं और मॉर्गेट बेडरूम में बैठे बातें कर रहे थे। ये सारी चीजें एने फ्रैंक ने खुद लिखी हुई हैं। घर में किसी और को अंदर नहीं आने दिया क्योंकि माँ और वॉन अकेले में बात करना चाहते थे। मॉर्गेट ने बताया कि बुलावा पापा के लिए नहीं अपितु तो खुद उसके लिए था, यानी कि मॉर्गेट के लिए ही वो बुलावा था। मैं तो चीख पड़ी क्योंकि मेरी बहन 16 वर्ष की थी। कौन चीख पड़ी? एने फ्रैंक, ठीक है। मेरे मन में ये प्रश्न कुलबुला रहा था कि हम ऐसी परिस्थिति में कहाँ छिपेंगे, शहर या घर अथवा तहखाना, कुछ पता नहीं था। अब हम दोनों बहनों ने बहुत जरूरी सामान को एक थैले में भरना शुरू कर दिया, यानी कि अभी अपनी तैयारियों में लग गए कैसे इनको अब छुपना है, क्या क्या हो रहा था। इसके बाद हमने मिस्टर क्लीमैन को फोन करके शाम को उन्हें अपने घर बुलाया। मिस्टर वॉन मियप को लेने चले गए थे। मियप आई और रात को फिर आने का वायदा करके चली गई। वे भी अपने साथ रात को सामान से भरा एक थैला लेकर आई। हम इतने आतंकित थे कि किसी ने खाना नहीं खाया। मियप और जॉन गिएज रात को 11 बजे आए। मियप 1933 से पापा की कंपनी में काम कर रही थी। ये पति पत्नी पापा के अच्छे मित्र थे। समझ में आया मियप कौन था? वो इनके एने फ्रैंक की जो पापा की कंपनी में काम कर रही थी और ये पति पत्नी उनके पापा के अच्छे खासे फ्रेंड्स थे। ओके, बहुत सा छोटा मोटा सामान अपनी जेबों में भरकर और बैग लेकर साढ़े ग्यारह बजे ये दंपत्ति चले गए, यानी कि पति पत्नी दोनों चले गए। इस रात मुझे गहरी नींद आ गई। एने फ्रैंक बताती है, मैं प्रातः साढ़े पाँच बजे उठी मॉर्निंग में। दिन में थोड़ी ठंड थी, अतः हमने अपने शरीर पर बहुत अधिक कपड़े पहन लिए क्योंकि हम अधिक कपड़े ले जाना चाहते थे। ऐसी स्थिति में कोई यहूदी सूटकेस तो लेकर जा नहीं सकता था भाई, पकड़ा गया तो मौत के घाट सीधा। साढ़े सात बजे अपनी बिल्ली मुर्तजे को छोड़कर हम भी अज्ञात स्थान पर चल दिए। ठीक है, अब आगे देखो क्या होता है। गुरुवार 9 जुलाई 1942। अगली चिट्ठी में क्या लिखा है यहाँ पे, प्यारी किट्टी, मैं मम्मी पापा बड़े बड़े थैले और शॉपिंग बैग लेकर तेज बारिश में भीगते हुए घर से निकले थे। हम कोई वाहन नहीं ले सकते थे। सुबह सुबह अपने काम पर जाने वाले लोग हमें लाचार दृष्टि से देख रहे थे। जब हम गली में पहुंच गए तब पापा मम्मी से सुना कि हमें 16 जुलाई को अज्ञातवास के लिए जाना था। बुलावे के कारण कुछ दिन पहले चलना पड़ा, यानी कि इनको भाई फरार होना था ना वहां से। पापा के ऑफिस की इमारत में ही छिपने की जगह बनाई गई थी। पापा के ऑफिस में थोड़े से आदमी कार्य करते थे, उनको कुछ भी बताया नहीं गया था। इस इमारत में भूतल जो ग्राउंड फ्लोर होता है, ठीक है, पर वहां पे एक गोदाम था। यहीं इलायची, लौंग, काली मिर्च आदि पीसे जाते हैं। गोदाम से सटा हुआ एक बाहर का दरवाजा है जो ऑफिस का प्रवेश द्वार है। सीढ़ियां चढ़कर ऊपर पहुंचने पर एक और द्वार है जिस पर शीशे की खिड़की है जिसमें से आर पार नहीं देख सकते। इस पर काले अक्षरों में कार्यालय लिखा है। इसी बड़े से कमरे में दिन के समय बेप, मियप और मिस्टर क्लीमेन काम करते हैं।
एक छोटे से गलियारे में दमघोटू अंधियारे से युक्त एक छोटा सा कमरा, बैक ऑफिस है, ठीक है, पीछे का ऑफिस। यही मिस्टर कुगलर और वान दान बैठते थे। मिस्टर कुगलर के ऑफिस से निकलकर तंग गलियारे में चार सीढ़ियां चढ़कर प्राइवेट ऑफिस है। यहाँ वो मतलब अंदर पूरा वो बता रही है ऑफिस के अंदर क्या क्या है जहाँ वो गए। यहाँ फर्नीचर, फर्श, कालीन, रेडियो, लैंप सब कुछ अच्छा है। बड़े से रसोई घर में हीटर और गैस के दो चूल्हे भी हैं। अब आगे देखते हैं क्या है। तेईस जनवरी और अट्ठाईस जनवरी 1944। तेईस जनवरी को एन फ्रैंक ने लिखा कि उसे राजसी परिवारों की वंशावली में अच्छी रुचि हो गई है। वह रविवार को फिल्मी कलाकारों की तस्वीरें अलग करने व देखने में समय व्यतीत करती है। साथ ही एन फ्रैंक को बालों का स्टाइल बनाना बहुत पसंद है। जनवरी एन फ्रैंक लिखती है कि वह मिसेज वान दान की हर कहानी को सुनकर बोर हो चुकी है, क्योंकि वही कहानी उसने पहले भी सुन रखी है। ठीक है, यानी कि आ, सील से भी मतलब पुरानी बातें वो बहुत ज़्यादा मतलब एक तरीके से बहुत पुरानी पुरानी बातें वो मतलब वहाँ बताते रहती है, जैसे घोड़ों की दौड़, ठीक है, लीक करती नाव और चार साल की उम्र में तैरने की बातें, यानी कि बोरिंग बोरिंग जो बातें थी वो सब वो उसको सुना रही थी जो उसको पसंद नहीं आ रही थी। उनतीस मार्च 1944, उनतीस मार्च को एनी फ्रैंक ने लिखा कि कैबिनेट मंत्री मिस्टर बोलके स्टीन ने लंदन से डच प्रसारण में घोषणा करते हुए कहा कि युद्ध के बाद युद्ध का वर्णन करने वाली डायरियां तथा पत्रों को इकट्ठा किया जाएगा। ये सुनकर एनी फ्रैंक का मन आनंद से भर गया। लेखिका ने कहा कि डचों की नैतिकता अच्छी नहीं है, वे सभी भूखे हैं, उनके यहाँ एक दो हफ्ते का राशन दो दिन भी नहीं चल पाता। ब्लैक मार्केट में जूते का तला 7.50 गिल्डर का मिलता है। सौभाग्य से बहुत कम डच लोग गलत पक्ष में हैं। ये सब चल रहा था। फिर है ग्यारह अप्रैल 1944, एन फ्रैंक ने 11 अप्रैल को डायरी में लिखा कि शनिवार को गोलाबारी शुरू हो गई। तेज धमाका सुनने के बाद ही एन फ्रैंक छत से नीचे उतरी थी। एन फ्रैंक के चेहरे का रंग फीका पड़ गया था और उसके पापा ने उसे जल्दी ही नीचे आने को कहा था। घर में सभी लोग परेशान थे क्योंकि अब सबको पता था कि हालत और बिगड़ते ही जा रहे हैं। फिर क्या होता है, तेरह जून 1944, तेरह जून को एन फ्रैंक ने डायरी में लिखा कि सभी डच लोग ब्रिटेन का मजाक उड़ाते हैं और उन्हें कायर भी कहते हैं। पीटर के बारे में लेखिका कहती है कि वह केवल एक अच्छा दोस्त है क्योंकि वह ये मानती है कि पीटर का स्वभाव उसके स्वभाव से बिल्कुल भिन्न है। एन फ्रैंक कहती है कि लोग उसे घमंडी समझते हैं परंतु वह है नहीं। एन फ्रैंक अपनी कमियों को जानती है और उन्हें ठीक भी करना चाहती है, जबकि लोग ऐसा कह भी नहीं सकते हैं। वह लिखती है कि नारियां केवल बच्चे पैदा करने की मशीन नहीं है, नारियों ने ही समाज को बनाया है, फिर समाज उन्हें उचित सम्मान क्यों नहीं देता। औरतों की मुश्किलों को पुरुष कभी झेल भी नहीं सकते, इसलिए इन मुश्किलों या तकलीफों का अनुमान लगाना भी उनके लिए असंभव है। लेखिका को यह विश्वास है कि अगली सदी में औरतों को अधिक सम्मान और गौरव की दृष्टि से देखा जाएगा। तो ये सब वो लिखती हैं, ठीक है, और यही उसका आखिरी था। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दें। ये थोड़ा summaray इसकी इसी टाइप से है, आपको ये पूरा यही पत्र याद रखना है कि किसमें क्या कहा गया था। ओके, तो बाकी मैं आपको important question भी करवाऊंगा। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद।